नमस्कार भाई सभी को, राम राम। तो क्या हो सारा सारा अपनी अपनी घर पे प्रस्थान हो चुके होंगे, सभी ने अच्छे से एग्जाम दे दिया होगा मेरे दोस्त। जैसा कि मैंने अभी लास्ट वीडियो में बताया था आप सभी को कि आज का पेपर देख के बहुत खुशी हुई, ठीक था, मॉडरेट पेपर था। देखो मैंने पहले बताया था आपको अच्छे तरीके से कि भाई पेट पेपर है ना, उसका पैटर्न हमेशा तीन तरीके से होता है। कोई क्वेश्चन तो बिल्कुल नॉर्मल आते हैं, कोई मॉडरेट आते हैं और बहुत टफ आते हैं कुछ क्वेश्चंस। तो ये पैटर्न इसमें फॉलो होता है, हर बार के क्वेश्चंस को अपन देखते हैं तो उसके अनुसार ही इसमें हुआ था। आप लोगों का वैसे बहुत प्यार है मेरे साथ है मेरे दोस्त, उसके लिए मैं thank you. और कुछ जो जितना कंटेंट मैंने दिया था उसमें से काफ़ी कंटेंट आपको मिल चुका है, ठीक है। मैंने कंटेंट पूरा कभी दिया है, ये पूरा कंटेंट नहीं दिया था, मैंने शॉर्ट में दिए थे आपको कि आप ये शॉर्ट नोट्स लिख के आराम से याद करके आराम से आप अच्छे मार्क्स ला सकते हो। जैसा कि मैं मतलब इतना खुश हूँ नोट्स से, आप लोग बहुत सारे स्टूडेंट भी उन नोट्स बहुत ज़्यादा खुश हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज अपन बात करेंगे जो कि संगणक के लिए आपका स्कोर क्या होगा। मैंने दोपहर के बाद में जब एग्जाम होने के बाद में तुरंत बुर्डक एकेडमी के अपन टेलीग्राम चैनल है, उसमें काफ़ी लोग हैं, अब सभी का प्यार काफ़ी रहता है वैसे, तो उसमें बहुत सारे एस्पिरेंट ने क्या किया, पोल दिया था, पोल पे वोट किया था। तो वोट में अक्सर उन्होंने मॉडरेट भी बताया था पेपर को। अपन बात करेंगे मेरे दोस्त, आपका एक सेफ स्कोर काफ़ी लोगों ने अभी तक मिलाया नहीं होगा, कोई बात नहीं, आप अपना आंसर की मिला लीजिए। बुर्डक एकेडमी के टेलीग्राम पे मैंने आंसर की भी भेज दी है पेपर की, आप आंसर की आराम से मिला लीजिएगा, ठीक है। कुछ कुछ क्वेश्चन है वो डिलीट भी होंगे, मैं डिलीट वाले क्वेश्चंस आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगा भाई कौन कौन से डिलीट होने वाले हैं, ठीक है। एक तो आहार सभ्यता वाला उसमें दिक्कत है, दो तीन क्वेश्चन और भी है तो वो भी आपको टेलीग्राम पे भेज देंगे, ओके। तो इसकी कटोप कटोप क्या रह सकती है, अनुमान क्या लगाया जा, जा सकता है। जैसा कि देखो संगणक का यही रहता है कि पैंसठ से लेके सत्तर, इकहत्तर, बासठ, पैंसठ, यही इसका रहता है कटोप का अधिकतर, और पेपर वैसा ही आता है। देखो इकोनॉमिक्स के लिए मैंने पहले बताया था आपको, सच्ची बता रहा हूं, मैंने इकोनॉमिक्स के लिए आपको वीडियो उठा के देख लेना, अगर आपको नहीं मिलता है तो मैं प्रूफ भेजूंगा आपको। मैंने बोला था कि इकोनॉमिक्स के परसेंट ज़्यादा आने की संभावना है, बोला था कि नहीं बोला था। और कंप्यूटर के लिए भी बोला था, कंप्यूटर के क्वेश्चन भी कुछ अच्छे आएंगे, अच्छे क्वेश्चन मिले आपको। तो इकोनॉमिक्स के लिए बोला, अच्छे क्वेश्चन आ गए। हाँ, करंट अफेयर के लिए जितना आपने करवाया उसमें से आपको अधिकतर मिल गए, <coughs> सॉरी उसमें से अधिकतर आपको मिल गए। बाकी तो यही बात है, कंटेंट सारा एक ही होता है, जितना कंटेंट होता है वो सारा एक ही होता है, वो आना तो एक ही जगह से है। ये तो है नहीं भाई मैं कुछ और लिखूंगा, कोई दूसरा टीचर कोई और लिखेगा, सारा कंटेंट एक ही होता है, उसमें से ही प्रश्न स्वाभाविक सी बात है। तो इसमें मैं कुछ आगे पीछे कुछ नहीं कहने वाला, क्योंकि सारा मैटर एक ही होता है, उसमें से कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, इसमें क्या कहने की बात है। हाँ, लेकिन सेलेक्टिव टॉपिक पढ़ना है ना, वो एक महत्वपूर्ण चीज होती है एस्पिरेंट के पास में। एस्पिरेंट को ऐसा नहीं होना चाहिए कि सारी चीजें ही पढ़े, चीजों को एक जगह करने, दूसरी बात ये, या एक चीजों को एक जगह कर लिया उसके बाद में अपने को पढ़ना क्या है, छोड़ना क्या है, ये चीज बड़ा मैटर करती है भाई एग्जाम में। एग्जाम में ये सबसे बड़ा मैटर करता है एक कंफ्यूजन होना कि मैं उस टीचर का भी पढ़ लूं, इस टीचर का भी पढ़ लूं, चारा, चारों तरफ से कंटेंट ला के एक जगह रख लिया और उसको देख देख के बस हाँ यार इतना पढ़ लिया, इतना पढ़ लिया, पेट भर जाए बिन देखे देखी। कोई बात नहीं, बहुत सारे एस्पिरेंट को पेपर ठीक नहीं हुआ है तो दुखी ना हो, यह कोई आपकी लाइफ का ना अंतिम पेपर नहीं है, यह आपकी लाइफ का कोई अंतिम पेपर नहीं है। आप अच्छी प्रिपरेशन करो, आपने प्रिपरेशन की दौड़ में शामिल हो चुके हो तो कोई बात नहीं है, आप आगे है ना, आप और प्रिपरेशन करो, आपका सिलेक्शन जरूर होगा मेरे दोस्त। अगर आप तन मन धन से लगे हुए हो ना प्रिपरेशन करने में, तो आप आराम से तैयारी करो, सिलेक्ट हो जाओगे। उपस्थिति कितनी रही ये भी मायना, मायना रखता है भाई साहब, ये बात भी, ये बात बहुत मायने रखती है कि कितना, कितने एस्पिरेंट उपस्थित रहे। पहले हम उपस्थिति की बात कर लेते हैं कि भाई कितने एस्पिरेंट उपस्थित रहे थे एग्जाम में। आपको टेलीग्राम में ये चीज मिल जाएगी, ठीक है। I hope आपको दिख भी जा, दिख भी रहा होगा यहाँ से। टोटल कितने इसमें आवेदन आए थे मैं बता चुका हूं पहले ही, ठीक है। ये थे आवेदन एक अस्सी इसमें आवेदन थे, एक अस्सी इसमें आवेदन था मेरा दोस्त। अब मेन बात क्या है, उपस्थिति कितनी है, ज्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। कितने उपस्थित है, ये सेंटर दिए गए थे, है ना, ये सेंटर दिए गए थे, आठ सेंटर थे। इन सभी सेंटर्स में अपन इन सभी सेंटर्स की बात करें तो उपस्थिति कितनी रही थी, ये प्रेजेंट, ये एब्सेंट, ये बच्चे अनुपस्थित रहे थे और ये उपस्थित रहे थे। मतलब है पचासी हजार चार सौ इकहत्तर बच्चे, कितने, पचासी हजार चार सौ इकहत्तर बच्चों ने ही एग्जाम दिया एक पॉइंट अस्सी लाख से। अब देख लो आप, कट ऑफ अधिक नहीं जाएगी इतनी जितनी जाती आई है, कट ऑफ का क्राइटेरिया वो ही रहने वाला है। पेपर मॉडरेट था, डरने की कोई बात नहीं है। जिनके क्वेश्चंस गलत हो गए हैं, I hope आप आगे प्रिपरेशन करो, और वैकेंसी आने वाली है, संगणक की टेंशन मत लो, ठीक है। तो इतना क्राइटेरिया परसेंटेज में देखें अपन तो परसेंटेज में सैंतालीस परसेंट इसका क्राइटेरिया रहा है प्रेजेंट का, है ना। अब अपन देखते हैं कि अजमेर में कितना रहा, ये चीजें देख लेना है, आप ही देख लेना इसको, है ना। अब मैं क्या ही बताऊं इसको, आप टेलीग्राम में भेज देंगे, आप Burdak Academy के नाम से टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, उस पर भेज देंगे। मतलब कहने का मतलब है उपस्थिति कम हुई है तो कट ऑफ भी कम जाएगी, फर्क पड़ता है बहुत ज्यादा। हाँ, वैसे एग्जाम देने वाले सारे करीम ही थे, जो करीम थी ना वो करीम ही एग्जाम देने जाती है, जो प्रिपरेशन करता है वो एग्जाम देने जाता है, कितनी दूर डालता उनका एग्जाम सेंटर, लेकिन उनको एग्जाम देना ही देना है। ओके, चलो आगे बात करते हैं। अब अपन ने एक पोल क्रिएट कराया था टेलीग्राम पे, आपको वो दिखा दूं भाई कितने बच्चों के कितने नंबर आ रहे हैं, आराम से देख लीजिएगा इसको। संगणक में आपके अनुमानित कितने नंबर बन रहे हैं, ये पोल क्रिएट कराया था टेलीग्राम पे। तो इसमें पचास अठारह परसेंट है, अट्ठाईस परसेंट पचास से साठ के बीच में, ठीक है। और सबसे ज्यादा कौन से हैं, तैंतीस परसेंट, साठ से सत्तर के बीच में ज्यादा मतलब नंबर आ रहे हैं बच्चों के। अब इस पोल में जो जिन्होंने, मेरे जैसे बहुत सारे हैं कि जिन्होंने एग्जाम दी नहीं है फिर भी वोट कर दिया था, कोई बात नहीं है, आप 2000 वोटों में से 1500 वोट तो मान के चलोगे ना, अधिकतर बच्चे तो यही वोट देंगे ना इसमें। तो आप ये मान के चलो कि भाई पेपर का मीडियम पेपर था, आप सभी ने भी ये बताया और मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। तैंतीस परसेंट साठ से सत्तर, सत्तर से प्लस सत्तर अस्सी के बीच में नंबर आ रहे हैं, तेरह परसेंट अस्सी से अधिक आ रहे हैं, तीन परसेंट, चल आठ परसेंट सॉरी, चलो ठीक है, ये बात मान ली, आपने इस पे वोट कर दिया, लेकिन इसके आधार पर तो नहीं बता सकते हैं ना। पर्सनली मेरे साथ काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं संगणक के, तो मैं आपको यूँ बता दूं कि भाई बच्चों ने ये बोला कि हमारे कितने नंबर बन रहे हैं, अराउंडिंग हमने निकाला है तो घर पे आते आते हमारे थोड़े से नंबर कम हो रहे हैं सर, क्या पता कैसे हो रहे हैं। मैंने कहा बच्चे तू घर पे जा, आराम से घर पे जाके मिलान करना, या इतनी ज़रूरी नहीं है कल कर लेना, आरा-, आराम से सोना जाके कल कर लेना ना। तो लगभग एस्पिरेंट के कितने नंबर आ रहे हैं, सत्तर, पैंसठ, बहत्तर, चौहत्तर, ये नंबर आ रहे हैं बच्चों के काफ़ी। और आपके कितने बन रहे हैं अभी तक? शायद आप एस्पिरेंट, कुछ एस्पिरेंट ऐसे भी होंगे जो मेरे से पहले से कनेक्ट नहीं थे, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो I hope आपको वीडियो भी अच्छा लगेगा। सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे भाई अगर नहीं जुड़े हो तो, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। और Instagram पे बात करनी हो, कोई आपको कुछ बात पूछनी हो तो सुनील चौधरी वाई टी के नाम से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अन्यथा चैट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा। सत्तर पैंसठ बहत्तर चौहत्तर ये नंबर है स्टूडेंट्स के आ रहे हैं, ठीक है। तो चलो अपन इस पे डेटा पे देखते हैं कि क्या माहौल है, कितनी कट ऑफ जा सकती है। अब ये कट ऑफ जाने की संभावना है भाई, है ना, ये कट ऑफ जाने की संभावना है, लेकिन अपन इसमें ऐसा माने ना, ज़्यादा कट ऑफ इनकी जा सकती है, ई डब्ल्यू एस की होगी, जनरल की होगी, इनकी काफ़ी जा सकती है क्योंकि काफ़ी एस्पिरेंट इसके थे। लेकिन अपन कट ऑफ के अनुसार देखें ना लास्ट ईयर की तरफ से, तो 21 की तरफ से, तो ऐसा मानना जा सकता है कि ये कट ऑफ रहने की संभावना है। इससे आप ये मान के चल सकते हो पांच नंबर प्लस ही करके चलना, पांच प्लस माइनस एवरेज आप ये मान के चलो कि इतनी कट ऑफ रहने की संभावना है। मैंने पहले ही आपको काफी दिनों से बताता आ रहा हूं, काफी लोग कुछ महानुभव ऐसा भी है कि सर 80 का टारगेट क्यों रखिए अपन, अब आई समझ में आपके, 80 का टारगेट रखने से ये फायदा होता है कि आपके नंबर इंक्रीज ही होते हैं, डिक्रीज कभी नहीं होते मेरे दोस्त। जनरल की इतनी कट ऑफ जा सकती है 70, मेल के लिए, फीमेल के लिए 68, 70 के लगभग ही जानी है, देख लेना आप। इनकी कट ऑफ लगभग सेम से ही जाएगी, एक दो नंबर के मैं कह नहीं सकता। ई डब्ल्यू एस की 70 है, इतना मान के चलना ही चलना है। ओबीसी के लिए थोड़े बहुत रियायत मिल सकती है, ए, मेल के लिए थोड़े से बच्चे कम भी थे, इतने नहीं थे, कम बच्चे थे, फीमेल के ज़्यादा थे, लेकिन देखो कितनी क्या हो सकती है, 5-4 नंबर ऊपर मान के चल सकता हूँ ऊपर नीचे, क्योंकि अभी क्वेश्चन भी डिलीट होंगे, ऑफिशियल आंसर की भी नहीं आई है, ठीक है, जब तक आंसर की आ जाए उसके मालूम पड़ जाएगा उसके अंदर, है ना। एस सी एस टी के लिए ये देख सकते हो, नॉन डी एस पी के लिए इतनी, जनरल के लिए इतनी जाने की संभावना है, कितनी, 60 से 70 के लगभग मान के चलो। और जो भी डिसेबिलिटी वाले हैं ना, उनके लिए लगभग आप मान के चलो तो 55-60 तो आनी चाहिए, 55-60 बैठने चाहिए। लास्ट बार की थी 54 तो, लेकिन आप मान के चलो 55-60 आपकी होनी चाहिए, तब जाके ऐसा होता है कि सेफ स्कोर में अपन, ये आपका सेफ स्कोर है भाई, इससे आपके ऊपर ऊपर नंबर बन रहे हैं ना, ये जो आपको क्राइटेरिया दिख रहा है इससे ऊपर नंबर बन रहे हैं ना आपके, तो ये मान के चलो आप लगभग सेफ जोन में हो। ओके, ठीक है भाई सभी को। तो ये डेटा थे मेरे पास में, मैंने आपको शेयर कर दी है, ठीक है मेरे भाई। अगर जिन्होंने मान लो किसी के एस्पिरेंट के इसमें नंबर नहीं बन रहे हैं, तो आपके पास में बढ़िया शानदार पशु परिचर की प्रिपरेशन कर सकते हो भाई, कोई दिक्कत नहीं है, पशु परिचर भी अच्छी वैकेंसी है। मैं ये नहीं कहता कि आप इसी में लगो, आपके पास पटवार की वैकेंसी आ रही है, ठीक है। और नायब तहसीलदार की अपडेट के लिए मैंने बोला हुआ है, ज-, ज-, जैसे ही मेरे को अपडेट मिल जाएगी तो आपके साथ में शेयर कर दूंगा मेरे दोस्त। आपके पास पटवार की तैयारी करने के लिए आप पटवार की तैयारी कर सकते हो, और एसआई की आप कर सकते हो, एएसआई की आप कर सकते हो। आपके पास में शानदार शानदार वैकेंसीज है, कोई ये जरूरी थोड़ी है कि भाई आप नहीं मैं तो 2 महीने की तैयारी करके इसमें लगूंगी या लगूंगा ना भाई। मैं कल है ना एक वीडियो लेके आ रहा हूँ, स्ट्रेटेजी का वीडियो होगा, जो आप संगणक वाले एस्पिरेंट है ना जिनके कम नंबर आ रहे हैं, ऐसा लगता है कि मेरा सिलेक्शन इसमें नहीं होगा। मैं ये नहीं चाहता हूं कि आपका सिलेक्शन ना हो, आई होप भगवान से इच्छा है मेरी कि आपने अगर अच्छी प्रिपरेशन की है तो आपका सिलेक्शन होना जरूरी है। और कभी कभार मेहनत करने वाले एस्पिरेंट भी रह जाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो एस्पिरेंट वहां सेंटर पे माहौल अलग बन जाता है, मेरे साथ के भी बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं मेरे, वो भी प्रिपरेशन करते हैं, जब यूपीएससी लिखते हैं, मेंस लिखते हैं, तो आरएस मेंस लिखते हैं, तो उनमें अलग ही ऐसे हो जाता है कि यार मेरा होगा कि नहीं होगा। जब एग्ज़ाम देने बैठते हैं तो दिक्कत हो जाती है उनके भी। वो पहले बहुत अच्छा स्कोर करते हैं, लेकिन जब एग्ज़ाम सेंटर पे बैठते हैं, एग्ज़ाम देने बैठते हैं, तब पता नहीं क्या हो जाता है, माइंड पूरा डाइवर्ट हो जाता है। हम उस चीज़ को सोचने लग जाते हैं कि यार पेपर तो आज दे रहे हैं, अभी पेपर तो लिख रहे हैं और सोच रहे हैं सिलेक्शन की। तो ये अपने आप में बहुत गलत बात है, ये चीज़ नहीं सोचनी चाहिए। ये जब अपने माइंड में आ रही है यार अपना सिलेक्शन हो जाएगा कि नहीं होगा, हो जाएगा कि नहीं होगा, तो हम होने ना होने के बीच में रह जाते हैं। हम प्रेजेंट में क्या कर रहे हैं वो बात भूल जाते हैं। तो ये चीज़ नहीं सोचनी है आपको। अब मैं आपको कल एक वीडियो आएगा, अपना स्ट्रेटेजी का वीडियो आएगा, मैं उसमें बता दूंगा जिनके कम नंबर आ रहे हैं तो वो अपने नंबर को इंक्रीज कर सकते हैं और यहाँ यूटिलाइज ले सकते हैं। ठीक है, इस वैकेंसी में आप प्रिपरेशन कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है मेरे भाई, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो शेयर कर देना, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना मेरे भाई। बाकी I hope आप बहुत सारे एस्पिरेंट का जो मेरे साथ जुड़े हुए थे, जिनकी किस्मत भी अच्छी साथ दी है, तो उनका पेपर भी अच्छा हुआ होगा। ठीक है, बाकी अपन मेहनत ऐसे ही करते रहेंगे मेरे दोस्त। आगे बढ़ने के लिए मेहनत करना जरूरी होता है। छोटी वैकेंसी पकड़ो, फिर बड़ी की तैयारी करो। अरे ज़िंदगी में किताबों से लगाव कर लो, किताबों से मोहब्बत करनी पड़ती है मेरे दोस्त। जब किताबों से मोहब्बत हो जाती है ना, तो नौकरी वोकरी का मन में नहीं आती यार। कभी कभी तो ऐसा होता है कि किताबें किताबें पढ़े। ठीक है, बाकी है ना, देखो मोटिवेशन की बात जितनी थी हो गई है। आप टेलीग्राम पे जाके एक बार अपना चेक कर लीजिएगा आंसर की, बाकी अपन और बात कर लेंगे। कल का वीडियो का इंतजार करना मेरे दोस्त, बिल्कुल आपको एकदम शानदार स्ट्रेटेजी का वीडियो मिलेगा, जो संगणक वालों के लिए भी होगा और अदर स्टूडेंट के लिए भी होगा, सभी के लिए होगा। तो आप इतना ध्यान रखिएगा कि डिमोटि-, डि-, डिमोटिवेट नहीं होना आपको, अपने आप में एक पॉजिटिव थिंक रखनी है कि मैं कोई बात नहीं है, इसमें नहीं हुआ है तो नेक्स्ट में कर लूँगा। लड़कियों के लिए घर वाले दबाव देते होंगे कि शादी कर देंगे तुम्हारी, वो कर देंगे, बोलो कर, वो आप बोल देना कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। शादी करने के बाद प्रिपरेशन कर लेना। आजकल छोरे समझते हैं यार, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, बाकी मिलते हैं पर नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक सभी को जय हिंद जय भारत।